हेलो फ्रेंड्स दोस्ता आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार हमारा चहरा और पूरी बोड़ी बहुत ज्यादा गोरी और निखरी भूई दिखाई देती है लेकिन कई बार चहरा और बोड़ी गोरे होने के बावजूर भी हमारी गर्दन काफी ज्यादा काली हो जाती है हमारी गर्दन पर बहुत ज्यादा डेट स्किन सेंस जब इढ़ती है लेकिन हम ज्यादा तर अपने चहरे पर और गले पर ही फोकस कर पाते हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं, जितना ज्यादा सॉफ्ट हमारा चेहरा होता है, हमारे गर्दन की स्किन भी उतनी ही सॉफ्ट होती है, इसलिए हमारी गर्दन को भी सही एक्सपोलियेशन यारे की सही तरीके से स्क्रब करने की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा गोरा है लेकिन आपकी गर्दन बहुत ज़्यादा काली है तो मेरी वीडियो आप ही के लिए है दोस्तों जिस तरीके से हम अपने चेहरे की डेस्किन सेल्स को हटाने के लिए अच्छे तरीके से स्क्रबिंग करते हैं और मौस्टराइजेशन करते हैं कि उसी तरीके से हमारी गर्दन को भी स्क्रबिंग की जरुरत होती है गरदन को अच्छी तरीके से स्क्रब करने के लिए आप नीबू और बेकिंग सोडा को मिक्स करके स्क्रबिंग करिए अगर आप ऐसा करते हैं तो ये आपकी गरदन से सारे मैल और सारी डेट्सकिन सेल्स को असानी से साफ कर देगा इसके बाद आप अपनी गर्दन पर मॉस्टिराइजेशन जरूर करें मॉस्टिराइजेशन के रूप में आप कोई अच्छा मॉस्टिराइजर इपलाई कर सकते हैं या फिर आप दूद की मलाई को ही मॉस्टिराइजर की तरह अपनी गर्दन पर रगड़ सकते हैं ऐसा करने से आपकी त्वचा के सारे खुले हुए पोर्स अच्छे तरीके से अपनी नॉर्मल शेप में वापस आने लगेगी। इसी के साथ साथ अपनी गर्दन के काले पन को दूर करने के लिए आप टमाटर के रसका भी प्रियोग कर सकते हैं। आप चाहें तो अपनी गर्दन पर आप पैक भी लगा सकते हैं। आप कोई भी पैक जो भी अपनी चेहरे पर प्रियोग करते हैं, उसी पैक को आप अपनी गर्दन पर लगा कर सूखने के बार वाश कर दीजे। अगर आप एक हफते तक ऐसा लगातार करते हैं, तो ये आपकी गर्दन के कारेपन को दूर करने के लिए काफी अच्छा सुझाब है। दोस्तों इन सारी चीज़ों को ट्राए जरूर करिए। मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए।